Junk Food, ये जो खाना है आजकल के जमाने में सबसे ज्यादा अगर नुकसान अगर कोई कर रहा है बच्चों को, बच्चों को भी और बड़ों को भी, तो ये Junk Food। ये Junk Food क्या होता है? आप लोग खाते हैं Junk Food? खाते हो ना? आप सुनना, ध्यानपूर्वक सुनना, मैं आपको कुछ खास चीज बता रहा हूं। ये पीपीटी देखना, इसमें क्या-क्या पड़ा रहता है, आप ध्यानपूर्वक सुनना बच्चों। अभी जो आप खाने खाते हो उसमें क्या-क्या पड़ा रहता है। Junk Food मतलब क्या? जो भी खाना प्रोसेस्ड करके आता है कंपनी से, प्रोसेसिंग फूड, उसको बोलते हैं Junk Food। और भी है, जैसे जो कुछ खाना पैकेट में होता है, जो आप पैकेट खोल के खाते हो, वो होता है Junk Food। वेपर्स, कुरकुरे, न जाने और क्या-क्या है, बहुत सारे हैं, मैं तो नाम भी नहीं जानता हूं, पर वेपर्स है बहुत सारे हैं। और, अ, बिस्किट्स, बिस्किट्स वो चित्र में है, pizza, burger, ice creams, sauce और न जाने क्या क्या, बहुत सारा चीज आपको पैकेट में मिलता है, बंद बोतलों में मिलता है। ऐसा बहुत सारा खाना है जो हम खाते हैं, घर में भी लाते हैं। मैं आपको उसमें कोई चीज जो पड़ती है वो मैं जरूर बताऊंगा कि आप जो Junk Food खाते हो उसमें होता क्या है। जैसे चलो फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे वेपर्स लेते हैं जो आप पैकेट खोल के खाते हो, कंपनी का वेपर्स कह रहा हूं, जो कंपनी से जो प्रिंटिंग वाला होता है जिसमें हवा भरी होती है बहुत सारी, वेपर्स कम हवा ज्यादा, वो चीज में क्या पड़ता है वो मैं आपको बता रहा हूं। जो वेपर्स है या जो भी Junk Food है, पिज्जा बर्गर सब आ गया, उसको क्या करना चाहिए, क-, कंपनी वाले क्या करते हैं, इसको ज्यादा से ज्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं ताकि आप लोग उसको खाओ। टेस्टी भी बनाना चाहते हैं और उसको क्या करना चाहते हैं कि ज्यादा लंबे समय उसको टिकाए रखे, खराब ना हो। यही बात है ना, ज्यादा टेस्टी बने और दूसरी बात उसको लंबे समय तक टिकाए रखे। अब उसमें उस चीज के लिए कुछ केमिकल पड़ते हैं, उस केमिकलों का मैं कुछ नाम लिख के लाया हूं, वो केमिकल मैं आपको समझाऊंगा वो क्या है। देखो, इस Junk Food में टेस्ट बढ़ाने के लिए एक पड़ता केमिकल, उसको बोलते हैं H E K two ninety three. आपको दिख रहा है ना वहां, H E K two ninety three एक केमिकल का नाम है। उसका मैं लॉन्ग फॉर्म बताता हूं, उसका नाम फॉर्म है ह्यूमन एम्ब्रियोनिक किडनी सेल दो सौ तिरानवे, H E K two ninety three, human embryonic kidney cell. अब ये जो केमिकल है H E K two ninety three, ये कहां से निकलता है पता है आपको? ये निकलता है छह महीने के गर्भस्थ शिशु के किडनी से। छह महीने का गर्भस्थ शिशु होता है, उसके किडनी में ये H E K two ninety three chemical होता है, उसको निकाला जाता है। और वो केमिकल ऐसे खाद्य पदार्थ में डालते हैं, क्यों? क्योंकि लंबे समय चले और ज्यादा टेस्टी बने। तो आप लोग सोचोगे कि ढेर सारे पैकेट बनते हैं, ढेर सारा Junk Food सारे विश्व में बनता है, तो ये H E K two ninety three तो बहुत सारा लगेगा।
इतना सारा एच के टू नाइन्टी थ्री बच्चों के किडनी से निकालेंगे तो कितना बड़ा समाज में तो ये तो सब उसके लिए विद्रोह हो जाएगा। तो ऐसा है कि समझ लो एक बच्चे के छह महीने गर्भस्थ शिशु का अगर मैं टू, अगर एच के टू नाइनटी थ्री अगर निकाल लिया, उस केमिकल को मैं, जैसे आप दही बनाते हो ना, दूध, दूध लिया नया, फिर उसमें वो थोड़ा दही डाल दिया, फिर दूसरे दिन इतना ढेर सारा दही बन गया, फिर थोड़ा सा दही लिया, फिर दूसरे दिन दूध में डाला, फिर ढेर सारा दही बन गया, ऐसा ही बनता है ना दही। उसी तरह का ये जो केमिकल है एच के टू नाइनटी थ्री, ये मल्टीप्लाई किया जा सकता है, ये मल्टीप्लाई किया जा सकता है। इसीलिए एक बार भी अगर केमिकल निकलता है तो कई बार उसको कोई लंबे समय उसको हम उपयोग कर सकते हैं। वो होता है एच के टू नाइनटी थ्री। दूसरा केमिकल होता है जो आप लोग शायद, आप में से कई लोग, मैं उसका हिंदी नाम भी बोलता हूंगा, वो आप शायद जानते भी होंगे, वो होता है M S G, monosodium glutamine, M S G। ये केमिकल होता है, ये तो खाने को इतना टेस्टी बना देता है, इतना टेस्टी बना देता है, अगर वो एमएसजी अगर आप मिट्टी में भी मिला के रखो ना तो भी मिट्टी भी खाने की मन होगा, इतना टेस्टी बनाता है वो, वो एमएसजी। वो मात्र और मात्र टेस्ट बढ़ाने के लिए और लंबे समय टिकने के लिए डाला जाता है एमएसजी। एमएसजी का दूसरा नाम है हिंदी का, उसको बोलते हैं अजीनोमोटो। पता है अजीनोमोटो? देखो बच्चों तक पता है अभी अजीनोमोटो क्या है। वो अजीनोमोटो होता है एमएसजी। वो अजीनोमोटो इतना खतरनाक है, मैं आपको ये सब तीनों का क्या-क्या असर अपने शरीर पे होता है मैं बताऊंगा। ये जो अजीनोमोटो है ये तुम्हारा ऐसा खुशबू देता है, मानो बच्चा अगर भोजन करके निकला घूमने के लिए माँ बाप के साथ और बाजू में अगर कोई मैकडॉनल्ड्स का अगर कोई पिज्जा हट मिल गया और वहां से खुशबू आती है वो, तो, तो भी माँ बच्चा बोलेगा माँ मैं पिज्जा खाऊं। वो अजीनोमोटो की खुशबू इतनी खतरनाक होती है कि तुम्हारा पेट में भोजन खाया हुआ हुआ तो भी फिर भी तुम्हारे ब्रेन को ऐसा सेंसेशन देता है कि तुम्हें भूख लगी है। वो होता है अजीनोमोटो। इसका भी बड़ा इतिहास जोरदार है, अगर मैं एक एक चीज को इलाबोरेट करूं तो बड़ा समय जाएगा। अजीनोमोटो भी एक बहुत साल पहले 1909 में किसी ने, एक जापान के साइंटिस्ट ने बनाया था, उसका फिर पेटेंट अमेरिका ने लिया, अमेरिका ने फिर उस अजीनोमोटो को पूरे विश्व में फैला दिया ताकि उनकी मोनोपोली, जब हम जो ड्रिंक्स वगैरह लेते हैं अमेरिका के 1972 के बाद उसका काफ़ी प्रचलन बढ़ गया था अजीनोमोटो का। फिर हमारे भारत में भी आया, और जो हम Junk Food में जो चाइनीज़ फूड है, जो भी कुछ लारी आप देखते हैं, चाइनीज़ चाउमीन वगैरह जो भी कुछ होता है उसमें अजीनोमोटो पड़ता ही है, उसके बगैर वो बनता ही नहीं, क्योंकि कुछ मसाले नहीं होते, बस तो अजीनोमोटो डालो वो टेस्टी बन जाता है, आप लोग खा लेते हो। तीसरा केमिकल है H F C S, high fructose corn syrup.
हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप वो भी ऐसा एक केमिकल है कि जो सब चीज में पड़ता है। इसका एक काम यह है कि आपको हर चीज की एडिक्शन लगा देता है, addiction. High fructose corn syrup ये जो है ये अल्कोहल का डेरिवेटिव है। अल्कोहल जो पीते हैं ना, जो दारू पीने वाले लोग होते हैं वो क्या करते हैं, एक बार दारू पी तो उसको तलब लग जाती है ना पीने की, जो लत लगाने का काम लगाता है, एक लत लगाने का काम कौन करता है, ये एच एफ सी एस। कितना भी बच्चे का पेट भरा हो, भरपूर व्यवस्थित खाना खा लिया हो, अगर उसको फिर भी अगर आइसक्रीम सामने रख दो या कुरकुरे का पैकेट सामने रख दो या वेपर का पैकेट सामने रख दो तो भी खा जाएगा, क्योंकि एच एफ सी एस ने उसको एडिक्शन लगा दिया है। एम एस जी ने उसको तो टेस्ट बढ़ा ही दिया है, पर एच एफ सी एस ने उसको एडिक्शन लगा दिया। वो एडिक्शन के कारण, कारण से वो और भी खाने की उसकी इच्छा होती है, पैकेट भोजन भरा हो फिर भी। तो ये केमिकल जो होते हैं, ये तीनों केमिकल जो है ये हमारे शरीर में करते क्या हैं? देखो बच्चों, ये बहुत समझने की बात है, ये केमिकल हमारे शरीर में क्या करते हैं। ये जो केमिकल वाला जो खाना होता है, ये जो हम Junk Food जिसको कहते हैं, इससे क्या होता है कि हमारे सबसे पहला उसका असर हमारे ब्रेन पे होता है। आप जो पैकेट खाते हो, समझ लो कुरकुरे, बिस्किट्स है, पेपर्स है, उसको क्या होता है आपके ब्रेन पे जो उसका इफेक्ट है वो क्या होता है कि हमारे शरीर में ब्रेन में दो हार्मोन बनते हैं, एक भूख बढ़ाने का हार्मोन और एक हमारे भूख पूर्ण हो गई उसका सेंसेशन देने वाला हार्मोन। मतलब एक तो भूख बढ़ाने के लिए, मुझे, मुझे भूख लगा है इसका हार्मोन, और दूसरा होता है हमारी भूख पूर्ण हो गई उसका ब्रेन की स्लाइड, ब्रेन उसको ग्रेना, ग्रेलाइन और लेप्टिन नाम का एक हार्मोन बनता है, ब्रेन, ब्रेन, ब्रेन पीपीटी, उसमें एक ग्रेलाइन नाम की, अ, केमिकल होता है, वो ग्रेलाइन नाम का हार्मोन है वो उसको बढ़ा देता है। ये केमिकल जो है ग्रेलाइन नाम का हार्मोन बढ़ा देता है हमारे ब्रेन में, और लेप्टिन नाम का हार्मोन को घटा देता है। इसलिए प्राय बच्चों में वो खाने की इच्छा कभी नहीं मरती। ये Junk Food है, ये खाने की इच्छा कभी नहीं मरती, बस उसको लगता है कि मैं बस खाता जाऊं, बस कभी ना नहीं बोलेगा। बच्चों ये खाना इतना खतरनाक है, पिज्जा बर्गर, कई लोग आजकल तो बड़ी चाव से खाते हैं पिज्जा बर्गर की, घर बैठे पता नहीं स्विगी वेगी से क्या क्या घर बैठे उसके ऑर्डर करते खाते हैं। पर आपको मैं बताता हूं, अगर एक चीज प्रयोग करो, आप प्रयोग करना, एक, एक जगह ख-, ज-, जमीन पे आप खड्डा कर दो, खड्डा करो, एक जगह इस खड्डे में पिज्जा भर दो और खड्डा ब-, बंद कर दो, और दूसरी बाजू में खड्डा करो, उसमें एक एप्पल डाल दो, खड्डा बंद कर दो। छह महीने के बाद फिर आप देखो, जिस खड्डे में आपने पिज्जा रखा था ना, वो वैसे के वैसे ही पिज्जा दिखेगा, पर जिस खड्डे में आपको अगर एप्पल रखा होगा वो एप्पल गायब। जमीन की कीड़े भी नहीं खाते पिज्जा, जमीन का कीड़ा भी नहीं खाता पिज्जा, और हम बड़ी चाव से खाते हैं।
ये, ये वास्तविकता है। आप समझो कि ये जो चीज है इतना टिकाऊ बना देता है केमिकल, शरीर के इतना खराब कर देता है कि जरे कीड़े भी नहीं खाते जिसको हम मनुष्य बड़ी चाव से खाता है। और भी जैसे ये, ये जैसे मैं बताया था कि हार्मोन जैसे अपने शरीर पे असर होता है, उसका बैड इफेक्ट है, ये जो ब्रेन पे असर होता है। दूसरा शरीर में असर होता है इन चीजों का हमारे आंतों पर। हमारी जो आंतें होती है वो बच्चों के ज्यादा जो ऐसे पैकेट खाते हैं उन बच्चों में ज्यादातर कॉन्स्टिपेशन देखा गया। कॉन्स्टिपेशन मतलब बद्ध कोष्ठ होता है, उनको शौच जो है एकदम साफ नहीं होती, बड़ी जोर से जोर लगाना पड़ता है या एक एक दो दो दिन करते ही नहीं बच्चे शौच, क्योंकि ये पैकेट खा खा के उनके बड़े आंत जो है ये इलास्टिसिटी से प्लास्टिसिटी में तैयार हो जाते हैं। इलास्टिक होने चाहिए रबड़ जैसे, पर वो प्लास्टिक जैसे हो जाते हैं ये इन केमिकलों से। इसलिए ज्यादातर बच्चों में पेट साफ होने की तकरार होती है। और तीसरा सबसे खतरनाक अगर उस इन केमिकलों का असर है वो हमारे जीन्स पर है। जीन्स, जीन्स समझते हैं आप, गुणसूत्र, जो माता पिता का जीन्स से आपका शरीर बना है, वो जो जीन्स है, जो बच्चे लोग ऐसा Junk Food ज्यादा खाते हैं उनका जीन्स डिफेक्ट हो जाता है। उनका जीन्स डिफेक्ट हो जाता है तो क्या होता है, ज्यादातर बच्चे भविष्य में अगर आप देखोगे, और आजकल भी जमाने में देख रहा हूं, ज्यादातर बच्चे विकलांग पैदा हो रहे हैं, विकलांग, मानसिकता से विकलांग, शरीर से विकलांग, शरीर से रोकोड़ खपट, ऐसा कुछ ना कुछ बच्चों में ज्यादातर दिखाई दे रहा है। पहले जमाने में मुझे पक्का याद है कि 50-60 साल पहले मानसिक विकलांगों के लिए इतने स्कूलें शहरों में नहीं थी। जो मानसिकता से विकलांग है उनके इतने स्कूल अपने शहरों में नहीं थे। मैं सूरत में ज्यादातर रहता हूं, मैं बताऊं सूरत में एक सूरत में 10 से ऊपर मानसिक विकलांग बच्चों के लिए स्कूलें हैं। मानसिक विकलांग जो बच्चे हैं उनकी स्कूलें 10 से ऊपर है। पहले जमाने में नहीं था, इतने मानसिक विकलांग बच्चे नहीं थे। हमें पता ही नहीं चल रहा हम जो खा रहे हैं ऐसा कुछ केमिकल का, जो Junk Food खा रहे हैं, जो प्रोसेस फूड खा रहे हैं, हमें पता नहीं चल रहा कि हमारा जीन्स डिफेक्ट होते जा रहा है। हमारा जीन्स डिफेक्ट होने से हमारी आने वाली पीढ़ी खराब होते जा रही है। तो आप लोग बच्चों अगर कोई ऐसा कुछ पैकेट खाते हो, आइसक्रीम्स खाते हो, बिस्किट्स खाते हो, न जाने क्या क्या खाते हो, अगर आप खाते रहोगे आपको शरीर में कुछ पता नहीं चलेगा, पर आपके जो जीन्स है, आपके जो गुणसूत्र है वो डिफेक्ट हो जाएंगे, पर आपके आने वाली संतान विकलांग हो सकती है। तो ऐसा खाना क्यों खाए, ऐसा खाना क्यों खाए जिसके हमारी आने वाली पीढ़ी ही खराब हो। चलो मैं मानता हूं कि आप लोग में से तो बहुत कम खाते होंगे, क्योंकि आप पूज्य bapuji के सारे हम लोग दीक्षित हैं, हम बापू जैसे हम कहते हैं उस तरह से खाते हो सकता है, फिर भी हमसे कोई ना कोई तो गलतियां होती हैं। आप में से भी कोई बिस्किट्स और वेपर्स, आइसक्रीम्स और पिज्जा बर्गर कोई ना कोई शायद खाता होगा, पर आप समझो, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, जो आप खा रहे हो इसमें क्या पड़ता है, ये सारे केमिकल पड़ते हैं, उससे बहुत सारा नुकसान होता है।